बहुत स्वागत, आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki व्यूज। मैं सौरभ आपके साथ, सारे मेहमान हमारे साथ हैं, राशिद किदवई साहब, समीर चौगांवकर साहब, विजय त्रिवेदी जी, हर्षवर्धन त्रिपाठी जी। जब बिना काम वोट मांगने कोई नेता पहुंच जाता है तो क्या होता है? वही होता है जो झारखंड में देखने को मिला। पप्पू यादव दरअसल झारखंड की गांडेय सीट पर kalpana soren के लिए प्रचार करने के लिए पहुंचे हुए थे और पप्पू यादव ने वहां पर एक रोड शो भी किया। अब पप्पू यादव के इस चुनाव प्रचार का एक वीडियो बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है, बीजेपी के नेता इसको ट्वीट कर रहे हैं। अब इसमें क्या है, वो प्रचार कर रहे हैं, गाड़ी पे हैं, गाड़ी के ऊपर खड़े हुए हैं और माइक हाथ में लेकर के लोगों से बातचीत कर रहे हैं, जितने लोग सामने खड़े हुए खड़े हुए थे। और वीडियो में दिखता है कि पप्पू यादव भीड़ से कहते हैं वोट दीजिएगा ना, तभी एक लड़की बीच में से आती है, भीड़ में से कहती है नहीं देंगे। हो, पप्पू यादव पूछते हैं क्यों बेटा, क्यों वोट नहीं दोगी? तो इस पर वो महिला कहती है पांच साल से जेएमएम है, क्या किया है उसने, कुछ नहीं किया है। अब ये पूरी बातचीत चल रही है दोनों के बीच में। अच्छा है, पप्पू यादव जी ने भी अच्छा किया कि ये बातचीत वो सरेआम कर रहे थे, खुलकर कर रहे थे। नेता से किसी की नाराजगी या सरकार से किसी की नाराजगी है तो वो भी सामने आनी चाहिए। और नेता के पास अगर कोई फैक्ट है कि वो उसको बता सके और मना सके कि नहीं हमने काम किया है तो वो भी होना चाहिए। और ये सब कुछ कैमरे पर हो रहा है, ये सबसे अच्छी बात है। तो मैं आपको ये पप्पू यादव जी का वीडियो देख रहा हूं, झारखंड के चुनाव में एक बिटिया का क्या कहना है सरकार पर, नेताओं पर, वो आपको पता चल जाएगा।
आपका बिहार से, देश से चल के अपने माँ के पास आए और अपने खून से हम आशीर्वाद लेने। दीजिएगा ना आशीर्वाद बेटी, दीजिएगा ना, दीजिएगा ना आशीर्वाद।
नहीं देंगे, नहीं देंगे हम लोग बीजेपी में देंगे, बीजेपी में देंगे।
आए बीजेपी में क्यों बेटा?
हाँ, क्योंकि इतना दिन तक क्या किया जेएमएम, जेएमएम पाँच साल से इतना दिन तक क्या किया?
एक मिनट रुक जाओ। बीस साल बीजेपी था, वो क्या किया?
बहुत कुछ किया है, बहुत कुछ हुआ है।
आपके करने से कुछ हो जाएगा बेटी?
तो देखिए इसमें राम मंदिर की बात भी आगे को पीछे से बोला राम मंदिर बना दिया ना। पप्पू यादव भी कोशिश कर रहे थे कि बताएं बीजेपी ने कुछ नहीं किया, बोले बीस साल से है बिहार में, झारखंड में, क्या किया बीजेपी ने, आपको क्या दे दिया, बोले बहुत कुछ दिया। बहरहाल ये तो एक, एक बातचीत थी तो ये सामने आई तो इसका जिक्र हमने किया, लेकिन अच्छी बात है कि ऐसी बातचीत हुई सर।
मैं इसमें केवल एक लाइन जोड़ना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान का हर वोटर ऐसा हो जाए ना, वो बीजेपी को दे रहा है, किसी को दे रहा है, वो अपने नेताओं से ऐसे सवाल करने लग जाए ना, तो ये सारे जो हमने एक घंटा बर्बाद किया पिछला, उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी,
हम्म, नहीं तो नेता जाएगा तब तो बात होगी ना सर। अच्छा, कई वीडियो आ जाते हैं नेताजी लोगों को भागना पड़ता है, फिर पब्लिक कई बार कई बार फंसा लेती है।
भागना पड़ता है। लेकिन ये अच्छा है वीडियो, मतलब मैं इसलिए नहीं कह रहा कि वो बीजेपी के लिए कह रही है नहीं कह रही है, वो किसी के लिए भी कहे, लेकिन वोटर यदि इस तरह से कन्फ्रंट करेगा लीडर से तो वो थोड़ा अगली बार तो ठीक से करेंगे।
हम्म, अरे हाँ,
तो लेकिन पप्पू भाई बन गए।
मतलब उनको बचना चाहिए था, वो धीरे से बोली थी पहले एक बार कि नहीं देंगे, लेकिन वो माने नहीं, जोर से सुनना था तो उसने सुना ही दिया।
तो उन्होंने पूछ लिया।
और देखिए यहाँ एक दूसरी चीज होती है, कहा जाता है ना कि तू कौन खाम खां।
ठीक है, वो भी अच्छी बात।
गांडेय सीट पर वो प्रचार कर रहे हैं, कोई उनका लेना देना नहीं है, लेकिन शायद जो एक परंपरा चल पड़ी है कि कुछ नहीं हो तो कहीं पहुंचो, हर पार्टी के लोग करते हैं, कोई पप्पू यादव कर रहे हैं ऐसा नहीं, रील बना लो, थोड़ा डालेंगे, लोगों से बातचीत कर रहे थे और उसी में कोई अपने पक्ष की रील होगी तो वो वायरल हो जाएगी, उसी के आधार पर हम अपना छवि बनाएंगे, परसेप्शन बनाएंगे। तो ये जो पॉलिटिकल परसेप्शन मैनेजमेंट का वाया रील जो काम शुरू हुआ है तो शायद उसकी भी एक है। लेकिन एक बात तो तय है, अगर नेता सचमुच जनता के बीच में जाए तो जनता जवाब तो देती है, खूब जम कर देती है। नेता जाते ही नहीं है, दूसरा रास्ता निकाल लेते हैं।
चुनाव चुनाव में तो जाते हैं।
चुनाव में भी बस यूं ही चलते चले जाते हैं, कभी थोड़ा दो मिनट रुक जाते हैं तो ऐसी घटना हो जाती है।
सुनते नहीं ना, जनता की नहीं सुनते ना, जनता की नहीं सुनते। वैसे गांडेय सीट पे कल्पना सोरेन कमजोर नहीं है अभी तक की जो वहाँ स्थिति है।
नहीं सर, आ, समस्या गांडेय सीट की दूसरी हो गई है। जो गांडेय से विधायक थे उन्होंने जब hemant soren जेल में गए तो उनसे इस्तीफा लिया गया, उनको राज्यसभा भेज दिया गया झारखंड मुक्ति मोर्चा से, और kalpana soren को वहां से विधायक बनाया। ये कहा जा रहा था कि kalpana soren मुख्यमंत्री बनेगी, champai soren मुख्यमंत्री बन गए, kalpana soren ने पार्टी को संभाला। और अभी अगर विधानसभा चुनाव की बात करें तो 94 रैलीज kalpana soren ने वहां पर की है और सबसे बड़ी स्टार प्रचार रही है।
जी।
लेकिन वहां की जनता को समस्या क्या रही, जो विधायक थे वहां से जो राज्यसभा चले गए, kalpana soren ने कहा कि आप उस विधायक से राज्यसभा जो सांसद बन गए, जहां से वो विधायक रहे, आप उनसे संपर्क कीजिएगा क्षेत्र के काम के लिए, मैं पार्टी का काम देखूंगी। जनता राज्यसभा सांसद जो वहां से विधायक रहे उनके पास जाती थी, वो कहते थे कि मैं कल्पना जी से बात करके बताऊंगा, आप कल्पना जी से मिलिए। वो दिल्ली ज्यादा रहने लगे।
अच्छा।
जनता उस सांसद जो राज्यसभा में चले गए उनके और kalpana soren के बीच में झूलती रही। तो ये एक समस्या जनता के सामने है।
उसी का परिणाम हो सकता है ऐसा भी अगर किसी के मन में आ रही है बात तो।
नहीं, kalpana soren वहां से जीतेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन चुनौती बहुत मुश्किल है kalpana soren के लिए, क्योंकि जितना समय उन्हें अपने सीट पे देना था kalpana soren ने उतना दिया नहीं, वो पूरे झारखंड के अंदर प्रचार करती रही।
अरे ठीक, एक
तो ये ऑफिशियल और अनऑफिशियल मतलब विधायक होगा।
एक बार जरा ये वीडियो दोबारा चला दीजिए क्योंकि छोटा सा है, चला दीजिए दोबारा एक बार।
आपका बिहार से देश से चल के अपनी माँ के पास आए और अपने खून से हम आशीर्वाद लेने। दीजिएगा ना आशीर्वाद बेटी, दीजिएगा ना, दीजिएगा ना आशीर्वाद।
नहीं देंगे, नहीं देंगे हम लोग बीजेपी में देंगे।
आए बीजेपी में क्यों बेटा?
बीजेपी में देंगे। हाँ। क्योंकि इतना दिन तक क्या किया?
एक मिनट रुक जाओ।
जेएमएम, जेएमएम पाँच साल से इतना दिन तक क्या किया? क्या किया?
बीस साल बीजेपी था, वो क्या किया?
बहुत कुछ किया है, बहुत कुछ हुआ है।
आपके करने से कुछ हो जाएगा बेटी?
देखिए इस इस वीडियो से एक चीज जो आ रही है सामने जिस पर बात होनी चाहिए कि नेताओं की जवाबदेही, अकाउंटेबिलिटी क्या है।
जी।
अमेरिका में कम से कम ये तो है कि नेता लोग आपस में बात करते हैं तो लोगों को पता चलता है अच्छा भाई आप कहाँ खड़े हैं, आप कहाँ खड़े हैं। हमारे यहाँ तो, हमारे यहाँ तो मांग होने लगी है कि भाई ऐसा कुछ तो शुरू किया जाए, नहीं तो फिर ऐसे ही मुझे लगता है नेता लोग रुसवा होते रहेंगे।
स्थिति होगी। बिल्कुल। देखिए सौरभ, इन्होंने भी क्या करा कि एक बार उनको काफी लोगों ने कह दिया था हाँ देंगे, उससे वो वो नहीं हुए। वो उन्होंने जैसा आ, आ, विजय भाई कह रहे थे कि उन्होंने उसको ज़्यादा और जमाने की कोशिश करी, कबूल है कबूल है कबूल है, तीन बार के चक्कर में <laughs> उनकी ये बेइज्जती हो गई।
चलें खैर, चुनावों में और कौन से हथकंडे चलते हैं, ये तो बड़े प्यार से मीठी मीठी बातें करके पप्पू यादव फुसला रहे थे, लोगों को बहला रहे थे, नहीं हो पाया। विनोद तावड़े जी जो सीनियर लीडर हैं भारतीय जनता पार्टी के, उन पर आरोप लग रहा है कि चुनाव के अंदर वो गलत तरीकों से वोट हत्या वोट लेना चाह रहे हैं। पैसे बांटने का आरोप जो है वो भी उनके ऊपर लगाया जा रहा है। महाविकास आघाड़ी के लोगों ने एक वीडियो शेयर करते हुए ये बात कही है कि विनोद तावड़े लोगों को पैसे बांट रहे थे। महाराष्ट्र में वोटिंग से ठीक एक दिन पहले बीजेपी के महासचिव विनोद तावड़े पर वोटर्स को कैश बांटने का इल्जाम लगाया। ठाणे में विनोद तावड़े पर पैसे बांटने का आरोप लगाया और बहुजन विकास आघाड़ी ने आरोप लगाया है। बहुजन विकास आघाड़ी के कार्यकर्ताओं ने जमकर यहां नारेबाजी भी की। अब विनोद तावड़े वो इन आरोपों को बिल्कुल गलत बता रहे हैं, खारिज कर रहे हैं और आरोप उनके ऊपर पांच करोड़ रुपया बांटने का लगाया गया। ये वीडियो है हंगामे का, जरा दिखाते हैं आपको। ये है क्या, कोई कमरा है? और ओपन कर दो माइक। ये देखिए नोट भी लहरा रहे हैं, ये बहुजन विकास आघाड़ी के कार्यकर्ता हैं। एक सभा में लगता है शायद वहां वो बैठे थे, वहां ये लोग कार्यकर्ता पहुंचे,
महाराज इनको पैसा चाहिए, इनको नहीं मिला है।
पैसा
पैसा बांट रहे हैं ये, इसलिए।
नहीं नहीं, ये वाला हो ही नहीं सकता। इसका मतलब है कि इनको नहीं मिला, ये परेशानी है।
हाँ।
ये जो दिख रहा है, वरना कोई इस तरह का हल्ला हंगामा क्यों करे? अगर सचमुच कोई ऐसी घटना है जिसका प्रमाण है तो पुलिस में जाइए, प्रमाण नहीं है तो राजनीतिक तौर पर आप कुछ भी बोलते रहिए।
नहीं नहीं, पुलिस बुला ली, पुलिस बुला ली गई वहां पे, पुलिस
पुलिस बुला ली गई है।
लेकिन मैं वही कह रहा हूं, कुछ भी आप करते रहिए, उससे कुछ होगा नहीं।
बुला ली गई।
या तो आप कोई ऐसा प्रमाण हो जिसमें पैसे मिल जाए तो सीधे सीधे कार्रवाई होगी।
अब जब प्रमाण तो अब ये तो पुलिस जांच में पता चलेगा, हम तो आरोप बता रहे हैं। तावड़े साहब पर आरोप लगा पैसे बांटने का, कैश बांटने का आरोप लगा। अब पांच करोड़ का फिगर कहां से आया, ये वही लोग आ, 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 फिगर दे रहे हैं, इसकी भी जांच हो। सुनते थे कि चुनाव में पैसा बढ़ता है, शराब बढ़ती है, यहां पर नोट लहरा के दिखाया जा रहा है। समीर जी,
नहीं, अब विनोद तावड़े तो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव है, देवेंद्र फडणवीस की सरकार में शिक्षा मंत्री रहे, बोरीवली से विधायक रहे। हालांकि 2019 में उनका टिकट काट दिया गया था, उन्हें टिकट मिला नहीं तो फिर दिल्ली की राजनीति के लिए विनोद तावड़े आ गए थे। देखिए, विनोद तावड़े तो महाराष्ट्र की राजनीति में अब सक्रिय भी नहीं है। अगर वो चुनाव लड़ रहे होते कि अपनी सीट से चुनाव लड़ रहे हैं, या ऐसा लगता है कि वो महाराष्ट्र की उनकी कोई वापसी होने वाली है, या महाराष्ट्र में चुनाव अगर जीतने में विनोद तावड़े की भूमिका पार्टी मानने वाली है, तो समझ में आता कि विनोद तावड़े इस तरीके से वहां पर एक्टिव होंगे। यह सही बात है कि विनोद तावड़े ने संगठन में भूमिका निभाई है, पार्टी ने उन्हें भेजा था।
मराठा नेता के रूप में विनोद तावड़े की कोशिश की गई थी कि महाराष्ट्र में बड़े मराठा नेता के रूप में उभरे, लेकिन वो मराठा के रूप में एक नेता उभर नहीं पाए, तो दिल्ली की राजनीति विनोद तावड़े ने की है।
जी।
मुझे लग रहा है कि विनोद तावड़े ने इस तरह से पैसे जो बांटे हुए खुलेआम, यह संभव नहीं है। भारतीय जनता पार्टी का कल्चर भी नहीं है और विनोद तावड़े भी इस तरह के नेता नहीं है।
मतलब आप कह रहे हैं बीजेपी वाले पैसे नहीं बांटते चुनाव में?
नहीं, चुनाव के अंदर पैसे बांट
नहीं, ये कहते हैं बांटते हैं, लेकिन उसका कोई शोर शराबा, उसका कोई वीडियो नहीं होता।
नहीं, चुनाव लड़ने के लिए जो सहयोग चाहिए उस तरह का, इस तरीके से खुलेआम का कल्चर जो है वो तो भारतीय जनता पार्टी का नहीं रहा, ये दूसरे दलों का रहा है। तो मुझे लग रहा है कि ये ठीक नहीं कि विनोद तावड़े पे पांच करोड़ रुपए का आरोप लगाया जाए कि पांच करोड़ विनोद तावड़े ने बांटे होंगे, ये ठीक नहीं हो।
हमारे साथ हमारे रिपोर्टर जुड़ने वाले हैं, वो पूरा अपडेट दे देंगे इस खबर पर। हंगामा हुआ लेकिन काफी। देखिए,
लेकिन चुनावों में पैसा बांटा जाता है, शराब बांटी जाती है, कपड़े बांटे जाते हैं, ऐसी बहुत सारी घटनाएं हर चुनाव में कुछ ना।
अब की तो बकरे की बोटी को भी लेके बड़ा हंगामा हुआ उत्तर प्रदेश में एक जगह, एक बकरे को लेके, वो खाने को लेके, बोटी को लेके भी बड़ा हंगामा हुआ।
जी हाँ हाँ, वो भी हुआ था, वो भी होता है और बहुत सारी जगहों पर ये होता है। और एक
हर्षवर्धन
विधानसभा सीट पे,
घटना
जी को पता होगा।
विधानसभा उपचुनाव पे, विधानसभा उपचुनाव पे
यदि उत्तर प्रदेश की तो एक बड़ी घटना रही कि जिसमें वो साड़ियाँ बांटने को लेकर एक बड़ा अग्निकांड भी तब हो गया था, फिर वो बड़े नेता रहे, फिर वो गवर्नर तक भी बने। तो ऐसा नहीं है कि नहीं होता। और भारतीय जनता पार्टी को केवल ये मान लेना कि वो कुछ भी नहीं करती, ये सब पार्टियों के लिए, मतलब ऐसा नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी कर रही है तो वो नहीं कर रहे। विनोद तावड़े जी उसमें शामिल है कि नहीं है, वो तो वहाँ जो लोग होंगे उन्होंने अवेलेबल होकर उस पर कर दिया। ये सब तो जांच का विषय है, लेकिन हम न किसी को क्लीन चिट दे हैं।
वो आप बंगारू लक्ष्मण जी का भी संदर्भ रहा है, तहलका में बंगारू लक्ष्मण जी का भी संदर्भ रहा है, कैश आया था।
नहीं, बहुत सारे लोग हैं, मतलब जिसमें अभी वो पिछली बार का था जिसमें कहाँ हो रहा था, कर्नाटक में था, या जो कांग्रेस के जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं शिव कुमार जी, वो गाड़ी में बैठे वही पैसे बांट रहे थे, वो
उनके भाई
अरे उनका तो वो नहीं देखा आपने वीडियो?
वीडियो आया था। तो वो सबका,
वो तो खंबा बांट रहे थे।
बाबा
हाँ, तो वो सब जगह पर ऐसी चर्चाएं होती रहती है, सबकी कोशिश होती है, लेकिन ये तो
अरे मैं अक्सर सोचता हूं सर, मुझे नहीं मालूम कैसे कि आप कितना कितने लोगों को रुपया बांट देंगे भाई। इधर हमारे तो करोड़ों करोड़ों वोटर है ना, कितना पैसा कितने लोगों को आप इन्फ्लुएंस कर लेंगे इस चीज से।
वो उसमें सेलेक्ट करते हैं ना कि किनको देना है, कोई ये नहीं है कि हाँ उसी वर्ग को जाता,
देखिए, ये तो जाहिर है कि उसी वर्ग को जाता है ना जो बहुत कमजोर वर्ग है, उसको पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये या उस बस्ती में शराब पिलाना, उस बस्ती में दावत देना, और जो भी वहाँ उत्तर प्रदेश की बोटी वाली घटना बता रहे थे रशीद
वो दिया जाता। अभी तेलंगाना में भी आया था कि वो लिफाफे बांटे जा रहे थे,
बिंद बिंद
जी, तो
हाँ,
के सांसद जो है,
वहाँ तो पूर्व सांसद जी ने बुलाया था और वो उसमें इसीलिए मार हो गई कि भैया बोटी ही नहीं थी, उसी को लेकर मारा पीटी हो गई।
वो भोजन पर ही इतनी मार हो गई थी।
हाँ मैंने खबर पढ़ी वो, हाँ मटन मटन पार्टी दे रहे थे वो,
तो ये भी अभी तीन चार दिन पहले हुआ। तो
हाँ,
लेकिन वो मटन में केवल तरी रस
तो ये ये
भाजपा के सांसद थे बिंद, बिंद जो भाजपा के सांसद है ना,
रस था, वो था ही नहीं। हाँ
तो यहाँ भी वही मसला है कि जिनको नहीं मिला होगा वो लोग हंगामा कर रहे होंगे।
तो इसलिए ये कहना कि नहीं भाजपा के लोग नहीं करते, कांग्रेस के लोग, सभी लोग जिसको जो मौका मिलता,
नहीं, त्रिपाठी जी ये नहीं कह रहे कि नहीं बांटते बीजेपी वाले, वो कह रहे हैं नहीं मिला जिनको, वो हंगामा कर रहे हैं।
नहीं, मैं हमेशा ही कहता हूं कि ऐसे मसलों में हंगामा वही करता है जिसको नहीं मिला होता है, जिसको मिलेगा वो क्यों जो है।
हाँ वो हो हाँ वो होता जिसको नहीं, लेकिन वहां पर बहुजन ये पार्टी जो है वो खुद भी इलेक्शन में है ना,
हाँ
बहुजन विकास अघाड़ी अंबेडकर साहब की पार्टी ना।
इसलिए हो सकता है कि
बहुजन विकास, वंचित बहुजन आघाड़ी, वंचित
हाँ, प्रकाश प्रकाश,
वो वंचित,
बहुजन आघाड़ी प्रकाश
अच्छा ये
वो वंचित,
अंबेडकर
तो वंचित
ये
की है,
बहुजन है, बीबीए है, ये दूसरा
अलग है, हाँ
हाँ वंचित बहुजन
है। अच्छा ये
ये दूसरी पार्टी है,
आघाड़ी है, वो बीबी है,
दूसरी है,
ये बहुजन विकास
वो वंचित।
ये
ये
अघाड़ी है।
बीबीए है।
बहुजन विकास आघाड़ी है, बीबी है ये।
हाँ, थोड़ा सा नाम
अब देखिए इस पर अभी आप इलेक्शन कमीशन की बात कर रहे थे तो इलेक्शन कमीशन इसकी भी जांच करेगा नहीं करेगा। आ, वैसे करोड़ों रुपया सोना पकड़ा है इस बार तो इलेक्शन में सोना ट्रैवल कर रहा है सर गाड़ियों में,
और अभी तो साढ़े आठ सौ करोड़ रुपए जब्त किए हैं तो वो भी तो नहीं बांटा गया।
जी जी। और सौरभ, दिलचस्प बात यह है कि मतलब सैकड़ों मतलब करोड़ रुपया जो है वो जब्त होता है, बहुत का जो पैसे का, वो पैसा जब्त होके कहाँ जाता है? क्या वो नहीं तो उसका कोई क्या कुछ इस्तेमाल होता है?
ट्रेजरी में जाता होगा।
हमें कभी उसके बारे में पता नहीं चलता। हर बार आता है कि इतना इतने सौ करोड़ रुपए पकड़े गए।
नहीं नहीं, लेकिन उस लेकिन इससे उल्टी बात है, इस बार सबसे ज्यादा पैसा जब्त किया चुनाव आयोग ने इन चुनावों में साढ़े आठ सौ करोड़ रुपए। तो आप समझिए कि जब
आपको पता है बहुत सारा पैसा जी
साढ़े आठ सौ करोड़,
करोड़ रुपए जब्त किया है तो ये साढ़े आठ सौ करोड़ रुपए बंटने के लिए गया था ना,
नहीं नहीं मैं तो सोच रहा हूं पकड़ा साढ़े आठ सौ करोड़ गया तो बटा कितना होगा, इस्तेमाल कितना हुआ होगा,
तो इसके अलावा कुछ तो बटा कितना होगा?
ये देखिए हमारे लोकतंत्र का ये भी
मान लीजिए।
गजब।
पहलू है। और दूसरी बात मैं विजय जी आपको ये बताऊं कि मैंने उसका अध्ययन किया है, वो बहुत जो जब्त वाला मामला अदालत में जाता है और वो उम्मीदवार को वापस चला जाता है
नहीं,
नहीं
नहीं उसमें
उसमें दो चीजें होती है सर।
नहीं, वो तो ट्रेजरी
उसका
जो
में जाएगा ना।
उसका ये
पैसा जब्त होता है, नहीं नहीं, उसका उसके दो चीजें होती है।
अगर आप साबित ना कर पाए।
जब पैसा जब्त होता है तो ड्राइवर जो व्यक्ति इस पकड़ाई में आता है फिर वो बताता है कि किसका पैसा है, उस समय तो वो पैसा जब्त हो जाता है।
हाँ,
बाद में अगर वो व्यक्ति कहता है कि मेरा पैसा वो प्रूव करता है तो उसको टैक्स भरना पड़ता है। अगर वो प्रूव नहीं कर पड़ता, फिफ्टी परसेंट पैसा सरकार काट लेती है और फिफ्टी परसेंट पैसा उसको रिटर्न कर दिया जाता
बिल्कुल
और नेता
है।
नहीं, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट भी नहीं है,
पकड़ा जाए अगर पैसा बांटता हुआ तो उस पर क्या
कोई कार्रवाई नहीं होती, आपको बताना पड़ेगा ये आपका पैसा किस स्रोत से आया है।
फिफ्ट
नहीं वो तो
नहीं
अगर आप प्रूफ दे रहे हो उसका तो कोई दिक्कत नहीं
पेनल्टी के साथ होगा ना, थर्टी परसेंट तो वैसे ही हो गया
हाँ, बता
है।
टैक्स।
देता हूँ।
आपका लीगल पैसा आप बांट सकते हो, तो लीगल पैसा है आपके पास टैक्स पे।
नहीं लीगल भी है तो भी बांट सकते हैं आप।
कैसे बांट कैसे सकते हैं?
नहीं, चुनाव के लिए ये प्रूव करना पड़ेगा ना कि आपने वोट के लिए पैसा दे रहे, आप किसी के लिए उधार दे रहे, कुछ खरीदने के दे रहे, ये प्रूव कैसे करोगे आपने वोट के लिए पैसा दिया है?
देखिए लंबी बात कर रहे हैं, ये लंबी बात कर रहे हैं, पंद्रह बीस
नहीं देखिए अब इसको है तो एक, एक
ये प्रूफ
परसेंट पे सब मामला तय हो जाता है।
बिल्कुल नहीं, वो भी नहीं है। साढ़े तीन सौ करोड़ पकड़ा गया था कांग्रेस के जो सांसद महोदय थे साहू जी।
जी जी।
उत्तर प्रदेश में इत्र वाले मित्र के यहाँ भी ऐसे ही मशीनें थक गई थी।
हाँ हाँ हाँ,
वो सब 10 से 15 परसेंट आप दिखाते हैं कि हमारी आमदनी कितनी है तो रिवाइज्ड इंटरनेट फाइलिंग कर, इनकम टैक्स फाइलिंग कर देते हैं और उसका जितना
टैक्स भर के
वापस हो जाता है वो।
बकाया होता है उस पर वो 50 परसेंट लगता है।
सचिन चौधरी जुड़ गए हमारे साथ मुंबई से हमारे सहयोगी।
नहीं, लेकिन वो अलग इशू है ना, चुनाव में पैसा बांटना।
सचिन, पूरा मामला बताइएगा जरा। विनोद तावड़े साहब दिख रहे हैं, वो भी बहस कर रहे हैं, पुलिस भी खड़ी है, लोग नोट लहरा रहे हैं। सचिन, मेरी आवाज मिल रही है आपको?
जी सौरभ, ये वाक जी ये वाकया है मुंबई से सटे ठाणे जिले के विरार नाला सोपारा का, जहां पर विवांता होटल है और इस होटल में विनोद तावड़े वहां पर गए थे।
बोलिए बोलिए।
जो बहुजन विकास आघाड़ी है, हितेंद्र ठाकुर की पार्टी है, उनके कार्यकर्ताओं ने विनोद तावड़े को घेर लिया और यह आरोप लगाया जा रहा है कि वो करीबन पाँच करोड़ की रकम लेकर वहां पर पहुंचे थे और पैसे बांट रहे थे। वहां पर लिफाफे भी दिखाए दिखाए गए। उसके बाद उन्होंने विनोद तावड़े को वहां पर घेर के रखा। उसके बाद वहां पर चुनाव आयोग के जो अधिकारी है स्थानीय वो आए, पुलिस आई वहां पर, लेकिन बहुजन विकास आघाड़ी के जो कार्यकर्ता है हितेंद्र ठाकुर के जो बेटे क्षितिज ठाकुर, वो भी वहां पर मौजूद थे और हितेंद्र ठाकुर ने आरोप लगाया कि विनोद तावड़े ने अपनी गलती मानी और उन्होंने 25 बार फोन किए। इसके बाद महाविकास आघाड़ी के तमाम नेता जो है इस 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 वाकये पर जो है, इस मामले पर एक्टिव हो गए। उद्धव ठाकरे ने कहा तुलजापुर में कि मेरी बैग की आज भी यहाँ पर वहां पर चेकिंग की गई, लेकिन जब बीजेपी के नेता जो है इस तरह से पैसे बांटते हैं उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होती। संजय राउत ने ट्वीट किया और कहा कि बीजेपी का मामला खत्म, बीजेपी हार रही है, लेकिन जो चुनाव आयोग के अधिकारी या प्रशासनिक अधिकारी है वो विपक्ष पर कार्रवाई करते हैं, लेकिन सत्ता पक्ष के लोगों पर कार्रवाई के लिए डरते हैं। वही जो है कांग्रेस हो या फिर एनसीपी शरद पवार के नेता हो, इस मामले को मुद्दा बना रहे हैं और मतदान के कल वोट गिरने हैं, वोटिंग होनी है और उसके एक दिन पहले ये जो मामला है ये विपक्ष ने उठा
विनोद तावड़े का भी तो स्टेटमेंट
सचिन, इस पर विनोद तावड़े का खुद का रिएक्शन आया कि नहीं आया?
लिया है और कह रहे कि बीजेपी हार रही है, इसलिए वो इस तरह के उनके बड़े नेता के जरिए जो है जो प्रशासन का और जो यंत्रणा है सरकारी उनका दुरुपयोग कर रही है और कहीं ना कहीं बीजेपी हार रही है, इसलिए इस तरह की राजनीति वो कर रही है, इस तरह का दबाव जो है वो बनाया जा रहा है। हालांकि विनोद तावड़े ने तमाम आरोपों को नकारा है। विनोद तावड़े ने कहा कि मैं जांच के लिए तैयार हूं। चुनाव आयोग के अधिकारी ने उनकी बैग की भी जांच की, उनकी गाड़ी की भी जांच की, हालांकि अभी तक उन्हें कोई आपत्तिजनक सामान नहीं मिला है। विनोद तावड़े का और बीजेपी का कहना है कि महाविकास आघाड़ी के पास कोई मुद्दे नहीं है, वो बीजेपी को बदनाम करने की कोशिश कर रही है, इसलिए पूरे षड्यंत्र था। विनोद तावड़े इस होटल में रुकने वाले थे, उनको जानकारी थी, इसलिए कार्यकर्ता पहले से पहले पहुंचे, हाथ में पैसे लेकर पहुंचे और ये गलत और झूठा आरोप लगाया जा रहा है, बीजेपी को बदनाम करने की कोशिश कर की जा रही है। राष्ट्रीय महासचिव विनोद तावड़े बीजेपी के, वो भला पैसे बांटने क्यों जाएंगे? तो ये कहीं ना कहीं षड्यंत्र है, इस तरह का बीजेपी का दावा है। जी सौरभ।
अगर विनोद तावड़े वहां गए, आपने कहा आरोप लगाया पांच करोड़ रुपया बांटा जा रहा था, तो पैसा भी होगा वहां कहीं पर। आपने जब वहां इलेक्शन कमीशन की टीम पहुंच गई है, अगर इल्जाम में कोई सच्चाई है तो पैसा भी रिकवर होना चाहिए।
जी बिल्कुल, यही सवाल जो है बीजेपी विपक्ष से पूछ रही है कि विनोद तावड़े जैसे बड़े नेता है, अगर वो पैसे लेकर गए, जो ऐसा विपक्ष आरोप लगा रहा है पांच करोड़, दस करोड़, पंद्रह करोड़, तो दिखाई नहीं बैग कहाँ है। चुनाव आयोग के अधिकारियों को लेकर जाइए, उनकी बैग चेक कीजिए, उनकी गाड़ी चेक कीजिए, उनके होटल के उनका कमरा और उनका रूम चेक कीजिए। विनोद तावड़े भी खुद यही कह रहे कि मेरे पूरे सामान की आप तलाशी लो और फोकट का जो यहाँ पर जो हंगामा खड़ा किया जा रहा है वो सिर्फ बीजेपी को और उन्हें बदनाम करने की कोशिश है और अगर कोई सामने तथ्य सामने आता है तो कार्रवाई के लिए वो तैयार है। लेकिन इस पूरे मामले को लेकर पिछले दो ढाई घंटे से वहां पर बखड़ा वहां पर मचा हुआ है और विपक्ष लगातार यह आरोप कर रहा है कि बीजेपी जो है सरकारी यंत्रणों का दुरुपयोग कर रही है, पैसे बांटे जा रहे हैं, लेकिन ना चुनाव आयोग ना पुलिस उनके खिलाफ एक्शन ले रहे, जबकि बीजेपी का कहना है कि दूध का दूध और पानी का पानी सामने आने के लिए वो तैयार है। चुनाव आयोग हो या पुलिस हो पूरी जांच कर ले, लेकिन इस पूरे मामले को लेकर कहीं ना कहीं सत्ता सत्ता पक्ष और विपक्ष जो है आमने सामने है। जी सौरभ।
मैं आता हूं सचिन आपके पास, अब कैसे इस पूरे मामले पर कोई जजमेंट पास की जाए? सर ये तो इलेक्शन कमीशन का ही काम है। एक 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 पक्ष कह रहा है पांच करोड़ रुपया, दूसरा पक्ष कह रहा है भाई दिखा दो कहां रुपया था, मैं बांट रहा था तो बता दो।
नहीं देखिए, ये राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप ज़्यादा होता है। कोई भी इतना बड़ा नेता किसी सभा में ऐसे कुछ बांटेगा ये असंभव होता है। क्यों असंभव होता है? क्योंकि अगर कोई करेगा तो ये काम गुपचुप करने वाला है, किसी टारगेटेड ऑडियंस को होता है, मंच से थोड़ी ना कोई फेंकेगा। आज तक कभी ये देखा नहीं गया। कहीं देना भी होगा तो कोई बैग में ले जाएगा, कहीं किसी बस्ती में ले जाएगा।
नहीं, ऐसी कोई बड़ी सभा भी नहीं, नहीं उन्होंने बताया होटल के अंदर मीटिंग हो रही थी, तो होटल में कितने लोग, आप 10 20 50 लोग बुला लोगे, इससे ज्यादा किस कितने लोग बुलाओगे?
नहीं, वो दरअसल वो
नहीं नहीं, बड़ी देखिए तरकीब से किया जा रहा था काम, देखिए लिफाफे में रख के दिया जा रहा था तो पैसा तो लिफाफे में नजर नहीं आएगा। और दूसरी बात देखिए सौरभ, इतनी जगह दो सौ अट्ठासी जगह पे चुनाव हो रहा है, हर जगह तो ये नहीं बेबुनियाद चार्ज लगाया जा रहा है। जहां जहां कहते हैं ना कि जब तक कोई धुआं ना हो तब तक वहां आग नहीं होती, तो कुछ ना कुछ तो हुआ होगा, पांच करोड़ नहीं होगा, एक करोड़ होगा, कुछ तो होगा। दरअसल जी हाँ,
दरअसल उसमें दरअसल उसमें मामला क्या है सर, हितेन ठाकुर का एरिया है, वैसे ही एरिया है ये।
हितेन ठाकुर वो सही।
हिरेन ठाकुर वहाँ के एक भूमाफिया है, अंडरवर्ल्ड का आदमी रहा है, उसका प्रभाव क्षेत्र है वसई का।
पूरा परिचय नहीं दिया आपने।
हितेन ठाकुर मतलब बड़े भूमाफिया है, जितना वहाँ पे जो प्रॉपर्टी के सारे काम होते हैं वो हितेन ठाकुर ही करते हैं। जिस होटल के अंदर विनोद तावड़े बैठक कर रहे थे उस होटल के अंदर हितेन ठाकुर के बेटे की पार्टनरशिप है। वहां जब बैठक शुरू हुई तो उनके बेटे को संदेश चला गया कि यहाँ भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव बैठक ले रहे हैं और वोटों को प्रभावित करने का काम कर रहे हैं। हिरेन ठाकुर का वहां से उम्मीदवार चुनाव लड़ रहा है जो अभी वहां से विधायक है। उनके बेटे आए, अब साथ में वो पैसे लेकर आए, कौन पैसे लेके आए, होटल में जो पैसा रखा था वो पैसा वहां पर दिखाया गया, बांटा गया, क्या वो पैसा विनोद तावड़े ने बांटा? मुझे लग रहा है ये जांच होगी और होटल की भी जांच होनी कि इस होटल में इतना पैसा कैसे पहुंच गया।
हम्म
मुझे लग रहा है कि इसके अंदर हितेन ठाकुर की जो भूमिका है और जितने लोग वहां उन्होंने इकट्ठे किए, इसमें सारे जो लोग हैं वो हितेन ठाकुर के लोग इकट्ठे हो गए वहां पर।
जिस होटल में ये हंगामा हुआ वो हितेन ठाकुर के बेटे की पार्टनरशिप का होटल है।
हाँ, पार्टनरशिप का होटल है।
लेकिन सौरभ, ये समीर जी तो उसको एक नए उसके आयाम दिया। इन्होंने कहा है कि जो विपक्ष का जो वह है उसने मतलब विनोद तावड़े बीजेपी बदनाम करने के लिए नोट बांट दिए, पांच करोड़ बांट दिए, मतलब।
तो ये नहीं नहीं, ये पैसा इतना पांच करोड़ पहुंचा कैसे वहां पे? क्या होटल ने पहले से पैसा रखा हुआ था?
नहीं, पांच करोड़ हम लोग बोल रहे
पांच
विनोद तावड़े के गाड़ी में
हैं,
करोड़ तो कोई बात नहीं है ना, पांच करोड़ इशू उसमें अमाउंट जो है ना
रख के ले जा सकते हैं पांच करोड़, एक गाड़ी में तो पैसा जा नहीं सकता ना।
इस पर
वो इशू।
मैं कह रहा हूँ पांच करोड़।
वैसे इस पर इस पर पुलिस को, स्थानीय पुलिस को, इलेक्शन कमीशन को स्टेटमेंट जारी करना चाहिए, बताना चाहिए कि इस पूरा मामला है क्या और उन्होंने क्या पाया अभी तक वहां जब वो पहुंचे।
हाँ।
ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं हंगामे की, मैं फिर आपको एक बार दिखाऊंगा, लेकिन मामला बड़ा बन गया क्योंकि नेता बड़ा है। राष्ट्रीय महासचिव है विनोद तावड़े, बहुत वरिष्ठ और पावरफुल नेता है बीजेपी के। उन पर ऐसा आरोप लगना, उनको ऐसे घेर कर हंगामा करना, ये सब कुछ हुआ तो इसका शोर बहुत मचेगा कल वोटिंग से पहले महाराष्ट्र के अंदर।